Hello friends, subscribe to our channel and press the bell icon to never miss any updates.
Hello everyone, आज हमारा वेक्टर का लेक्चर नंबर थ्री है। आज हम लोग बात बातें करेंगे रिजल्टेंट वेक्टर के बारे में। हमने रिजल्टेंट वेक्टर बेसिक में बेसिकली समझा दिया था, बेसिक बेसिक बातें उसकी हो गई थी लेक्चर नंबर टू में। तो आज हम रिजल्टेंट वेक्टर की बात करेंगे। जब किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर या किसी पर्टिकुलर पार्टिकल का दो वेक्टर्स होता है तो उनका रिजल्टेंट वेक्टर क्या होता है, है या, या फिर हम बोल सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे तीन वेक्टर एक साथ एक्ट कर रहे हो तो उनका रिजल्टेंट वेक्टर क्या होता है। ठीक है, तो उसमें हम दो मेथड पढ़ते हैं। सबसे पहला मेथड पढ़ते हैं ग्राफिकली और दूसरा मेथड क्या पढ़ते हैं, मैग्नीट्यूड वाइज इसका रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा, है ना। तो सबसे पहली बात करते हैं ग्राफिकली कैसे ऐड करना है किसी वेक्टर्स को, उसको बात करते हैं। तो सबसे पहला नंबर हमारा क्या है, एडिशन ऑफ वेक्टर। क्या बोला मैंने, addition of vectors, addition of vectors, addition of vectors. Vector को ऐड करने के क्या-क्या तरीके हैं, तो ग्राफिकली सबसे पहले ग्राफिकली हम बात करेंगे, ग्राफिकली उसको ऐड कैसे करेंगे, क्योंकि मैंने, अ, वेक्टर को ऐड करने का, अ, सॉरी, वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का दो तरीका मैंने आपको बताया है, है ना। एक है ग्राफिकल मेथड वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का, और एक आपका है, अ, सिंबॉलिक मेथड, है ना। तो सिंबॉलिक मेथड पे बाद में आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्राफिकली अगर किसी वेक्टर को रिप्रेजेंट किया जाता है तो अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे या किसी पार्टिकल पर दो वेक्टर एक साथ एक्ट करते हैं, सपोज कि मान लेते हैं कि अगर एक बॉडी है आपके पास और एक बॉडी है, इस पर दस न्यूटन फोर्स इधर लगा क्योंकि फोर्स एक vector quantity है, और एक बीस न्यूटन फोर्स इस तरीके से लग गया किसी एंगल पर या किसी दूसरे डायरेक्शन में, तो इनका कुछ ना कुछ रिजल्टेंट वेक्टर तो आएगा। तो जो रिजल्टेंट वेक्टर आएगा इन दोनों का, मतलब इन दोनों का जो नेट इफेक्ट आएगा, उस नेट, नेट इफेक्ट की हम बात करने वाले हैं, उस रिजल्टेंट वेक्टर की हम बात करने वाले हैं। लेक्चर नंबर टू में यही बातें की थी हमने, है ना। अब अगर आप बात करें तो एडिशन ऑफ वेक्टर, वेक्टर को ऐड कैसे किया जाए, यहाँ पे तो दो वेक्टर हो, लगा हुआ है, हो सकता है ये तीन वेक्टर भी लग सकता है इस तरीके से, तीसरा वेक्टर इस तरीके से लग जाए, अ, दस न्यूटन इधर भी ऐसे, या हो सकता है चौथा वेक्टर इस तरीके से लग जाए, फोर्टी न्यूटन इस तरीके से लगा। तो कु-, कितने भी वेक्टर्स लग सकते हैं, लेकिन उसका रिजल्टेंट या उसका नेट वेक्टर या इफेक्टिव वेक्टर तो एक ही होगा ना। वो उसी वेक्टर्स की बात करें कि वो वेक्टर हमारा आएगा कैसे, उस वेक्टर का डायरेक्शन किधर होगा, वो वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा, उसकी हम बातें बेसिकली कर रहे हैं। तो सबसे पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में बात करते हैं दो वेक्टर को ऐड करने का क्या तरीका होगा, फिर बात करेंगे तीन वेक्टर को ऐड करने का क्या तरीका होगा, फिर बात करेंगे चार पांच डैश डैश डैश, है ना। तो देखते हैं गाइडलाइन क्या कहा गया? गाइडलाइन ये कहा गया कि पहले वेक्टर के हेड को दूसरे वेक्टर के टेल से कोइंसाइड करो। क्या बोला? पहले वेक्टर के हेड को दूसरे वेक्टर के टेल से कोइंसाइड करो। Then a single vector drawn from the tail of the first vector to the head of the last vector is basically known as resultant vector, is basically known as resultant vector. जैसे मैं क्या बोल रहा हूं समझाता हूं कि कोई पर्टिकुलर पॉइंट है, इस पे दो वेक्टर एक्ट कर रहे हैं, कंफ्यूज मत होना। वेक्टर एक्ट कर रहे हैं का मतलब फोर्स भी हो सकता है, वेलोसिटी भी हो सकता है, मोमेंटम, मतलब ये physical quantity होंगी जो vector quantity है, है ना। तो ऐसा मत समझना सर वेक्टर, वेक्टर तो समझ ही नहीं आ रहा है कि वेक्टर कहाँ एक्ट कर रहा है। वेक्टर मीन्स फोर्स समझ लो, फोर्स लग रहा है उस पर, ठीक। माना एक वेक्टर इस तरीके से है, ए वेक्टर, और दूसरा वेक्टर बी वेक्टर, इनके बीच का सम कुछ ना कुछ एंगल है, मान लेते हैं थीटा। दो वेक्टर के बीच का एंगल कितना है? थीटा। तो इनको ऐड करने का तरीका क्या बोला गया कि पहले वेक्टर का हेड, ये पहला वेक्टर है, पहले वेक्टर का हेड को दूसरे वेक्टर के टेल से कोइंसाइड करो। अब ये दूसरा वेक्टर तो ऐसे लग रहा है, लेकिन मैंने बताया वेक्टर को पैरेलली शिफ्ट कर सकते हैं, पैरेलल में, और उसी लाइन पर भी शिफ्ट कर सकते हैं। तो इस वेक्टर को आगे शिफ्ट कर दो, इस वेक्टर को आगे शिफ्ट कर दो विदाउट डायरेक्शन को चेंज किए हुए, तो क्या हो जाएगा, ये बी वेक्टर। और अगर ये बी वेक्टर हो गया, ये ए वेक्टर हो गया, तो इनके बीच का एंगल यही है हमारा थीटा, इनके बीच का एंगल यही का क्या है हमारा थीटा। हो गया मेरा काम। क्या गाइडलाइन कहा गया? पहले वेक्टर का हेड, दूसरे का tail, head tail head tail head tail, मिलाते चले जाओ। जितने भी तुम्हारे पास वेक्टर्स हों, जितने भी वेक्टर्स एक्ट कर रहे हो किसी पर्टिकुलर टाइम पर at instant, head tail head tail head tail add करते चलो। उसके बाद जब पूरे वेक्टर्स इस तरीके से ऐड कर लो तो रुक जाओ। अब लास्ट में क्या करना है, एक सिंगल वेक्टर ड्रॉ करना है पहले वाले वेक्टर के टेल से दूसरे वाले वेक्टर के हेड तक। तो वो जो सिंगल वेक्टर ड्रॉ करोगे वही तुम्हारा रिजल्टेंट वेक्टर कहलाएगा। क्या बोला, देखो यहां पर पहले वाले के हेड से दूसरे वाले के टेल से मैंने कोइंसाइड कर दिया, then a single vector drawn from the single vector draw करना है tail of the first vector to the head of the last vector. Last vector ये, क्योंकि दो ही वेक्टर लगाए तो लास्ट वेक्टर वो हो गया हमारा, is basically known as resultant of these two vectors, vector A and vector B. समझ आया क्या बोला मैंने? मैंने कहा पहले वेक्टर का हेड दूसरे वेक्टर के टेल से कोइंसाइड करना है, फिर एक सिंगल वेक्टर ड्रॉ करना है पहले वाले वेक्टर से के टेल से दूसरे वाले वेक्टर के, मतलब लास्ट वाले वेक्टर के हेड तक। तो ये आर वेक्टर हो गया। तो ध्यान से अगर तुम देखो तो ये R vector is equal to A vector plus B vector add किया है ना, उसको ऐसे लिखा जाता है।
ऐड किया है तो इस तरीके से लिखा जाता है। मेक श्योर कि जब इस तरीके से लिख रहे हैं तो आपके दिमाग में ये होना चाहिए, अगर ऊपर आप वेक्टर लगा रहे हैं तो इसका मतलब ये मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों बता रहा है, ये भी मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों बता रहा है, ये भी मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों बता रहा है। क्लियर है? अच्छा, ये तो दो वेक्टर की बातें हो गई। अगर तीन वेक्टर एक्ट कर रहे हो तो मान लेते हैं कोई पर्टिकुलर पार्टिकल है या कोई पॉइंट है, इस पर तीन वेक्टर एक्ट कर रहे हैं। एक वेक्टर इस तरीके से ए वेक्टर, एक वेक्टर इस तरीके से बी वेक्टर और एक वेक्टर इस तरीके से अपवर्ड डायरेक्शन में सी वेक्टर। अब इनका रिजल्टेंट वेक्टर कैसे हम ड्रॉ करेंगे? तो इसका रिजल्टेंट वेक्टर ड्रॉ करने का तरीका क्या है, वही मैंने जो बोला, पहले वाले का हेड, दूसरे वाले का टेल, दूसरे वाले का हेड, तीसरे वाले का टेल। क्या पहले वाले का हेड, ये पहले वाले वेक्टर है जिसका डायरेक्शन राइट वर्ड, राइट वर्ड ही होगा। एक बात ध्यान दीजिएगा कि डायरेक्शन जब वेक्टर को आप ऐड कर रहे होंगे तो इनका डायरेक्शन कभी चेंज नहीं करेंगे। मतलब अगर ये वेक्टर राइट वर्ड डायरेक्शन में लगा है तो ये राइट वर्ड में ही रहेगा, और ये अगर इस तरीके से हम, अ, कुछ एंगल पे लगा है, कुछ एंगल पे लगा है तो उसी एंगल पे इसको आगे की तरफ बढ़ा देंगे। ये वेक्टर बी हो गया। विदाउट डायरेक्शन चेंज किए हुए वेक्टर को शिफ्ट करना है। तीसरा वेक्टर ऊपर के डायरेक्शन में लगा है तो बी वेक्टर का हेड, तीसरे वाले का टेल ऊपर के डायरेक्शन में लग गया। बस काम हो गया हमारा। ये ए वेक्टर, ये बी वेक्टर, ये सी वेक्टर, इसका हेड, इसका टेल, इसका हेड, इसका tail. Then a single vector drawn from the tail of the first vector to the head of the last vector is basically known as resultant of these three vectors. Resultant of these three vectors, this is r vector. तो यहां पे क्या लिख सकते हैं, r vector is equal to the a vector plus b vector plus c vectors. ध्यान दें ये मैग्नीट्यूड नहीं बता रहा है, ध्यान दें ये मैग्नीट्यूड नहीं बता रहा है, अक्सर यही गलती होती है। कहते हैं दो वेक्टर को ऐड करना है, लो भैया मैंने ए प्लस बी कर दिया, आर बराबर आर बराबर ए प्लस बी अलग बात है और आर वेक्टर बराबर A vector plus B vector अलग बात है। This is the representation only, this is the representation only कि दो वेक्टर को ऐड किया जा रहा है, सचमुच में उसका मैग्नीट्यूड ऐड नहीं कर दोगे, डायरेक्शन के साथ ऐड करना है, है ना। मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला बताऊंगा मैं अभी, है ना। This is only representation, this is only representation. अगर डायरेक्शन तुम्हें पता है तब तो भैया आप ऐड कर सकते हो डायरेक्शन वाइज, अगर तुम डायरेक्शन वाइज ऐड कर सकते हो तो ठीक है। मैग्नीट्यूड को इस तरीके से ऐड नहीं करते वेक्टर को, मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला अलग होता है।
तो दो वेक्टर तीन वेक्टर को ऐड करने का तरीका बताया मैंने। इसी तरीके से चार वेक्टर को भी ऐड कर सकते हैं। पहले वेक्टर का हेड, दूसरे वाले का टेल, दूसरे वाले का हेड, तीसरे वाले का टेल, तीसरे वाले का हेड, चौथे वाले का टेल, कौन सा ऐड कर लिया। तो चौथे वाले का जो हेड बचा हुआ है खाली अभी, और पहले वाले का टेल बचा हुआ है खाली अभी, उसको मिला दो। Then a single vector drawn from the tail of the first vector to the head of the fourth vector is basically known as resultant of these four those four vectors. समझ के बाद तो इस तरीके से head tail head tail head tail जुड़ते चले जाते हैं। अब तुम्हारे पास एक दो वेक्टर दे, तीन वेक्टर दे, चार वेक्टर दे, दस वेक्टर दे, जुड़ो ना यार, क्या दिक्कत वाली बात है। क्लियर है? अच्छा आगे बढ़ते हैं। ये तो ग्राफिकली वेक्टर को ऐड करने का तरीका हो गया कि ग्राफिकली वेक्टर को ऐड करेंगे कैसे और दिखाएँगे कैसे, है ना। अब हम बात करेंगे मैग्नीट्यूड वाइज कि मैग्नीट्यूड कितना होगा। क्या बोला? मैग्नीट्यूड कितना होगा। किसी भी रिजल्टेंट वेक्टर के मैग्नीट्यूड को निकालने के दो नियम हैं हमारे पास, दो रूल हैं। पहला रूल कहलाता है हमारे पास कौन सा? Triangular law of vector addition. क्या बोला? Triangular law of vector addition. और दूसरा रूल कहलाता है parallelogram law of vector addition. दो एडिशन करने के दो मेथड हैं, triangular law of vector addition और parallelogram law of vector addition. पहले वाले नियम पे बात करते हैं, ट्रायंगुलर लॉ पे। ये थोड़ा सा आसान है, दोनों ही आसान है बेसिकली, और दोनों एक ही चीज होते हैं। At the end of the day आप देखेंगे कि दोनों एक ही चीज है, बस थोड़ा बहुत आगे पीछे उसको शिफ्ट कर दिया गया है। तो ट्रायंगुलर से बन गया है Parallelogram law, है ना। दो ट्रायंगल को मिक्स करेंगे तो बनता है ना, क्या नाम है, क्वाड्रिलेटरल आपका, तो वही चीज है वहां पर भी। खैर अभी देखते हैं सबसे पहले triangular law of vector addition. सबसे पहले बात करते हैं ट्रायंगुलर लॉ पर। कौन सा लॉ? ट्रायंगुलर लॉ की बात करते हैं, triangular law of vector addition. कहा क्या गया? कहा यह गया, अगर किसी दो वेक्टर, अगर कोई दो वेक्टर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर एक साथ लग रहे हों, लग रहे हों कुछ सम एंगल पर, जिसके बीच का एंगल मान लेते हैं कितना है, थीटा है, तो ग्राफिकली तो आप समझ गए कैसे रिप्रेजेंट करेंगे इन वेक्टर्स को। विदाउट डायरेक्शन चेंज किए हुए पहले का, पहले वाले वेक्टर का हेड दूसरे वाले वेक्टर के टेल से कोइंसाइड कर देना है। कर दिया भैया। और इनके बीच का एंगल क्या होगा? थीटा। यही थीटा होगा, ये थीटा मत लिख देना। क्यों? क्योंकि पहले मैंने बताया एंगल कैसे निकालते हैं। एंगल निकालने का तरीका टेल से टेल मिलाओ। ध्यान से अगर तुम देखो तो अगर ये थीटा दिया हुआ है, सच में ये थीटा क्या है? दोनों वेक्टर के बीच का एंगल। अगर ऐसे थीटा दिया हुआ है, क्यों? क्योंकि ऐसे थीटा दिया हुआ है, इसका मतलब ये कि इसका हेड है ये, इसका हेड है ये। अगर ये थीटा दिया हुआ है तो इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाओगे और इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाओगे तो टेल से टेल मिल जाएगा। देखो इसको आगे शिफ्ट करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसको भी आगे शिफ्ट करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इनके बीच टेल से टेल मिल गया, तो ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा। मीन्स कि थीटा ही यहाँ पर दो वेक्टर्स के बीच का एंगल है। अब याद यहाँ पर ध्यान से देखो तो मैं किसको बोल रहा हूं, ये तो आगे खिसक चुका है इस वाले डायग्राम में, इसको अगर आगे खिसकाओगे तो यही तो थीटा होगा। इसका मतलब ये कि अगर ए वेक्टर मैं इस साइड बना रहा हूं, बी वेक्टर इस साइड बना रहा हूं, तो इनके बीच का एंगल यही होगा थीटा, तो थीटा वही हमारा क्या है, थीटा। ठीक है, तो हेयर हमने क्या सपोज किया कि suppose two vectors vector A and vector B acting on the particle at same instant on a particle. Same instant पे किसी पर्टिकुलर पार्टिकल पर दो वेक्टर एक्ट करते हैं at same angle, at some angle theta, कुछ एंगल थीटा पे एक्ट करते हैं। तो थीटा पे एक्ट करते हैं तो उनका रिप्रेजेंटेशन इस तरीके से मैंने बना दिया। ठीक, if you want to draw resultant of these two vectors in vector addition, तो मैं क्या करूंगा, सिंगल वेक्टर ड्रॉ करूंगा from the tail of the first vector to the head of the last vector in this way. This is the resultant vector, vector R. तो इस रिजल्टेंट वेक्टर को मैं कैसे लिख सकता हूं, इस रिजल्टेंट वेक्टर को मैं लिख सकता हूं vector R is equal to vector A plus vector B. Make sure कि ये हमारा मैग्नीट्यूड नहीं बता रहा है। मैग्नीट्यूड का मतलब होता है सिर्फ मैग्नीट्यूड, वैल्यू। ये आर वेक्टर लगा हुआ है, इसका मतलब मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों के बारे में बात कर रहा है। ए वेक्टर मतलब मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों के बारे में बात कर रहा है। उसी तरीके से बी वेक्टर। अब हमें ये आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड पता करना है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है इस आर वेक्टर की लंबाई पता करना है, क्योंकि किसी वेक्टर के लेंथ, किसी वेक्टर की लेंथ ही क्या कहलाती है, हमारी उसकी मैग्नीट्यूड कहलाती है। अगर इसकी किसी तरीके से लंबाई पता चल जाए तो मेरा काम हो जाएगा, है ना। अब मैं इसी लंबाई को ही निकालना चाहता हूं। What is the length of this vectors? Suppose this point is क्या, P, this is Q, this is S.
ठीक, drop a perpendicular from point S to the line P Q. P Q line पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, और अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो कुछ इस तरीके से परपेंडिकुलर ड्रॉ हो जाएगा। सपोज इस पॉइंट को मैंने बोल दिया एम, क्या हुआ, पी क्यू एस और एस से पी क्यू लाइन पे मैंने ड्रॉ किया एक परपेंडिकुलर एस एम, तो ये बन गया एस एम। बहुत अच्छे से देखो, तुम्हें दो ट्रायंगल दिख रहे होंगे 90 डिग्री वाले, क्योंकि हम 90 डिग्री में ही बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हैं, क्योंकि क्लास नाइन, क्लास नाइन्थ में जब हम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ते थे, ट्रिग्नोमेट्री में क्या होता था, सिर्फ 90 डिग्री वाला एंगल, सिर्फ राइट एंगल में हम ट्रिग्नोमेट्री लगाते थे। हालांकि किसी भी ट्रायंगल में लग सकता है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का, मतलब, अ, रेशियो लगा सकते हैं, उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, लेकिन हम क्लास टेंथ में तो उतना ही पढ़े हैं, तो उसी पर बात करते हैं, उसी बेसिस से बात करेंगे। ध्यान से अगर तुम देखो तो मैं बुद्धि क्या लगाता हूं, बुद्धि ये लगाता हूं कि in the triangle P M S अगर मुझे ये लंबाई पता करना है तो पाइथागोरस थ्योरम से तो आ जाएगा, लेकिन एक प्रॉब्लम ये है कि ये लेंथ हमें नहीं पता है और यहां से लेके यहां तक का लेंथ नहीं पता है, क्योंकि ये पी क्यू का लेंथ पता है मुझे A, mod of A, mod of A is what, mod of A is the magnitude of A vector, या सिंपल ए बोल दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि अब तो हम जान ही गए हैं mod of A is equal to A simple है ना। तो मॉड ऑफ ए को मैं इसके मैग्नीट्यूड को क्या बोलूंगा, सिंपल ए बोलूंगा, बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड को सिंपल बी बोलूंगा। मतलब एक बात क्लियर है, इसका मैग्नीट्यूड ए है, इसका मैग्नीट्यूड बी है, लेकिन इसका वैल्यू, इसका मैग्नीट्यूड, इसकी लंबाई हमें नहीं पता, इसकी लंबाई हमें नहीं पता। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसकी लंबाई और इसकी लंबाई निकालेंगे in with the help of this triangle, this छोटा वाला ट्रायंगल। तो छोटे वाले ट्रायंगल से from, from triangle Q M S, Q M S से अगर मैं साइन थीटा लगाऊं तो साइन थीटा लगाऊंगा तो क्या आएगा, perpendicular by base, perpendicular by hypotenuse. Perpendicular आपका क्या है, एस एम, परपेंडिकुलर क्या है, एस एम, अपॉन में हाइपोटेन्यूस क्या है, क्यू एस। एस एम हमें निकालना था, क्यू एस हमें पता है बी, तो एस एम की वैल्यू कितनी हो गई, S M is equal to B sine theta, equation number one. Similarly, similarly from, uh, इसी ट्रायंगल में सिमिलरली ऐसे करके लिखेंगे और इसी ट्रायंगल से हम निकाल सकते हैं कि क्यू एम की वैल्यू क्या होगी। कॉस थीटा लगा दो, कॉस थीटा जैसे ही लगाएंगे बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, तो क्या हो जाएगा, क्यू एम अपॉन में कितना, क्यू एस।
क्यूएम निकालना है, क्यूएस पता है, तो क्यूएम अपॉन में कितना हो गया, B something B, B is the magnitude, B का मल्टीप्लाई कॉस थीटा हो गया, तो क्यूएम की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, QM is equal to B cos theta, equation number 2। This is the equation number 1 S M and this is the equation number 2। अब मैं क्या करूंगा, बड़े वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा दूंगा। कौन से ट्रायंगल में, बड़े वाले ट्रायंगल पीएमएस। कौन सा triangle, PMS. In PMS, in PMS apply Pythagoras theorem, जो आपने बचपन में पढ़ा है। पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे तो पीएस का होल स्क्वायर क्या लिखेंगे, पीएस का whole square is equal to PM का होल स्क्वायर, पीएम का होल स्क्वायर प्लस एमएस का होल स्क्वायर या एसएम का होल स्क्वायर। क्लियर है? अब बहुत अच्छे से देखें तो पीएस का होल स्क्वायर तो ये हो जाएगा आपका R square is equal to PM. PM क्या है, ये लंबाई प्लस ये लंबाई, ये तो ए है, ये तो ये ए लिख दिया, प्लस कितना क्यू एम मतलब बी कॉस थीटा, क्यू एम मतलब बी कॉस थीटा, यहां पे बी कॉस थीटा का होल स्क्वायर और फिर प्लस करके इसका, इसकी वैल्यू कितनी है यहां से B sine theta, B sine theta लिखेंगे तो कितना हो जाएगा बी साइन थीटा का होल स्क्वायर। बस खोल दीजिए आप इसको, खोल देंगे तो कितना आ जाएगा इसको, R square is equal to ये वैल्यू आ जाएगी A square, A plus B का होल स्क्वायर लगेगा, plus B square cos square theta plus two A B cos theta. यहां से कितना हो जाएगा plus B square sine square theta. Solve कर दें, B square B square cos square theta, B square sine square theta हो गया बी स्क्वायर। कैसे, बी स्क्वायर कॉमन कर लेंगे तो sine square theta plus cos square theta is equal to 1 हो जाएगा। तो आर स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, R square is equal to A square plus B square plus two A B cos theta, means R बराबर हमारे पास आ गया रूट में A square plus B square plus two A B cos theta. This is the magnitude of resultant vector, this is the formula and this is known as vector law. इसी को मैं वेक्टर लॉ बोल रहा था, शुरुआत में बोला था ना कि vector quantity ऐसी क्वांटिटी होती है जो वेक्टर लॉ को फॉलो करे। कौन सा लॉ है वो, यही लॉ है। आर बराबर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta, where theta is the angle between two vectors, vector A and vector B, and R is the magnitude.
ये तो मैंने अकेले अकेले मैग्नीट्यूड निकाला, अब मैं अकेले अकेले सिर्फ डायरेक्शन बताऊंगा, ठीक है। अब मैं सिर्फ अकेले अकेले क्या बताऊंगा, डायरेक्शन बताऊंगा। मेक श्योर, दोबारा बोल रहा हूं मैं, आर वेक्टर बराबर A vector plus B vector में आर वेक्टर डायरेक्शन मैग्नीट्यूड दोनों बताता है। We want to calculate only magnitude, तो आर बराबर रू-, तो मैं यूज करूंगा आर बराबर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta. If we want to know the direction of resultant vector, तो मैं क्या करूंगा, उसकी बात करूंगा कि उसकी डायरेक्शन किधर आएगी, क्योंकि ए वेक्टर और बी वेक्टर का डायरेक्शन तो आपको क्वेश्चन में पता रहेगा। आपको क्या पूछेगा, रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड बता दो, रिजल्टेंट वेक्टर का डायरेक्शन बता दो, अलग अलग। तो अब अगर आप ध्यान से देखें तो डायरेक्शन हम जनरली एंगल से ही बताते हैं। किससे बताते हैं, एंगल से। अगर ये 30 डिग्री पे होगा तो बोल देंगे resultant vector 30 degree from the X axis या ए वेक्टर। अगर 60 डिग्री पे होगा तो उस-, उसको बोल देंगे 60 डिग्री पे है रिजल्टेंट वेक्टर ए वेक्टर से। 15 डिग्री पे होगा तो बोल देंगे रिजल्टेंट वेक्टर 15 डिग्री पर है पहले वाले वेक्टर ए वेक्टर से। तो डायरेक्शन ही तो बता रहा है कि अगर मैंने बोला 30 डिग्री, इसका मतलब 30 डिग्री ऐसे, 60 डिग्री बोल दिया डायरेक्शन बदल गया ऐसे, 45 डिग्री डायरेक्शन बदल गया ऐसे, मतलब एंगल से पता करेंगे। तो यहां मैंने मान लिया कि let alpha be the angle makes by the resultant vector from A vector, पहले वाले वेक्टर से, पहले वाले वेक्टर से जो एंगल बना रहा है वो अल्फा बना रहा है, तो यही अल्फा मुझे निकालना है, तो बड़े वाले ट्रायंगल से बड़े आराम से आ जाएगा। बड़े वाले ट्रायंगल में टैन अल्फा लगा दो, है ना, बड़े वाले ट्रायंगल में टैन अल्फा लगा दो। आप सोच रहे होंगे सर साइन कॉस नहीं लगा सकते, लगा सकते हैं, लेकिन जनरली डायरेक्शन निकालने के टैन का भी, टैन का ही यूज करते हैं। आप लगा सकते हैं, कोई मना नहीं करेगा, साइन कॉस लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन जिस फॉर्मेट में बुक में दिया हुआ है वो फॉर्मेट मैं आपको बता रहा हूं, और नॉर्मली टैन में ही एंगल डायरेक्शन बताने के लिए लिया जाता है, ठीक है। जो नियम है, जो कन्वेंशन है, उस कन्वेंशन का, का आपको पालन करना है। तो ध्यान से अगर आप देखें तो इस बड़े वाले ट्रायंगल में लगा दे टैन अल्फा, बड़े वाले ट्रायंगल में टैन अल्फा लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, S M perpendicular by base, base मतलब पी क्यू प्लस कितना हो जाएगा क्यू एम। ध्यान से देखें एस एम की वैल्यू कितनी है, बी साइन थीटा अपॉन में कितना हो जाएगा, पी क्यू की वैल्यू हो जाएगी आपके पास ए प्लस कितना हो जाएगा क्यू एम की value B cos theta. This is the tan alpha.
और इसको सॉल्व करना चाहे तो अल्फा को इधर रख के tan को उधर भेज दें, तो tan को उधर भेज देंगे तो अल्फा बराबर कितना हो जाएगा, tan इनवर्स, कुछ बहुत बड़ा चीज नहीं होगा, सिर्फ tan इनवर्स हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा tan का। B sine theta upon A plus B cos theta, that's it, this is the angle. लेकिन कहां से, फ्रॉम, इसको लिखना पड़ेगा from first vector. First vector कौन सा, वेक्टर ए, ए वेक्टर से मैंने एंगल लिया है। तो this is the rule direction निकालने का, this is the direction of, uh, resultant vector and this is the direction of, uh, sorry magnitude of resultant vector. तो दोनों पे कमांड होना चाहिए आपका इस तरीके से कि whenever two vector, vector A and vector B acting on a particle at the same instant, then the res-, magnitude of resultant vector is equal to the root में a square plus b square plus 2ab cos theta, where theta is the angle between vector A and vector B. And if the alpha be the angle met, makes by the resultant vector from first vector, then tan alpha is equal to b sin theta upon में a plus b cos theta. ये ऐसे याद होना चाहिए आपको, याद रहेगा, क्वेश्चन में आसानी रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दो चार बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। तो ये सर क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है रिजल्टेंट वेक्टर। ये देखो लैंग्वेज पे ध्यान देना है ना, लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्या है ये, resultant vector of vector and vector B. ये क्या है, magnitude of resultant vector of vector and vector B. ये मैग्नीट्यूड है रिजल्टेंट वेक्टर का, ये रिजल्टेंट वेक्टर है और ये डायरेक्शन है। ये सीखना है आपको। लैंग्वेज देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, रिजल्टेंट वेक्टर, मैग्नीट्यूड यहाँ नहीं बोला मैंने, सीधा रिजल्टेंट वेक्टर बोला। इसका मतलब इसमें मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों आ रहा है। मैंने बोला only magnitude of resultant vector, तो सिर्फ मैग्नीट्यूड बात करेंगे। मैंने बोला कि direction of resultant vector from first vector, इस तरीके से, ठीक है। This is basically known as triangular law, ठीक। अच्छा ध्यान से देखो, अब हम बात करेंगे parallelogram law of vector addition, क्योंकि दोनों एक ही जैसा हो, होता है तो इसी में डिस्कस कर लेते हैं Parallelogram law क्या होता है, है ना। क्या बात करेंगे, parallelogram law of vector addition. कहा क्या गया कि अगर दो vector, vector A and vector B, vector A and vector B किसी पर्टिकुलर टाइम पर किसी पॉइंट पर एक्ट कर रहे हैं, तो with the help of parallelogram law कैसे ऐड करेंगे, सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहली बात, हम triangle law से ही पैरेललोग्राम निकालने की कोशिश करते हैं, ध्यान से सुनना।
कि अगर ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, बहुत अच्छी बात है सर, ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, तो ध्यान से अगर तुम देखो तो मैंने सिखाया है शुरुआत में, आई थिंक दूसरे लेक्चर में प्रॉपर्टीज में, कि किसी भी वेक्टर को पैरेलल में हम शिफ्ट करते हैं, कर सकते हैं विदाउट डायरेक्शन चेंज किए हुए। तो मैंने कहा ये अगर एंगल थीटा है तो इसको पैरेलल में शिफ्ट कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो कर दो पैरेलल में शिफ्ट, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो शिफ्ट कर दिया, इसको शिफ्ट कर दिया हल्का सा और हल्का सा और। ये, ये अगर एंगल थीटा है तो पैरेलल है तो ये भी थीटा होगा। ध्यान से देखो तो इसको मैंने क्या कर दिया, मिला दिया। और Vector Addition के रूल के हिसाब से, Vector Addition के रूल के हिसाब से ये रिजल्टेंट वेक्टर हुआ करता था कि इस वेक्टर का हेड इस वेक्टर के टेल से कोइंसाइड है, तो दोनों single vector drawn from the tail of the first vector to the head of the last vector is known as resultant vector. तो triangle law के हिसाब से ये रिजल्टेंट वेक्टर हुआ करता था। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि अगर triangle law में से इस बी वेक्टर को शिफ्ट करके इस साइड में कर दूँ तो ये पूरा का पूरा पैरेललोग्राम बन गया। इसी को बोलते हैं Parallelogram law. कोई नया नया लॉ नहीं है, कुछ नया मत रट लेना, यही है किताबों में लिखा रहता है, यही है जो किताबों में लिखा रहता है। अब मैं समझाता हूँ किताबों में क्या लिखा है वेक्टर, अ, triangle law में और Parallelogram law में, बस यही है, ठीक है। तो ध्यान से अगर तुम देखो तो triangle law में क्या कहा जाता है, triangle law में कहा जाता है कि अगर किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे दो vector, vector A and vector B act कर रहे होते हैं, एक्ट कर रहे होते हैं, तो वो दो वेक्टर्स किसी ट्रायंगल के, किसी ट्रायंगल के दो, किसी ट्रायंगल के दो साइड्स को रिप्रेजेंट करते हैं इन सेम ऑर्डर। दो साइड को रिप्रेजेंट करते हैं इन सेम ऑर्डर। सेम ऑर्डर का क्या मतलब है? सेम ऑर्डर का मतलब साइकिल, साइक्लिक ऑर्डर में, मतलब एक के बाद एक जो साइड आएगा वो उसका मतलब सेम ऑर्डर है। देखो ना, एक साइड ये, एक साइड ये, सेम ऑर्डर में है। एरो देखो ऐसे ऐसे। Then their resultant represents third sides of the third sides of that triangle. तो उनका जो रिजल्टेंट होगा वो तीसरे साइड को रिप्रेजेंट करेगा उसी ट्रायंगल के, but in opposite order. Opposite order का मतलब उनका एरो उल्टा होगा। देखो अगर तीनों अगर सेम ऑर्डर में होते हैं तो ये वेक्टर ए ऐसे एरो, फिर ऐसे एरो, फिर ये ऐसे एरो आ जाता। लेकिन हमें पता है एरो तो ऐसे ही लगाना है रिजल्टेंट वेक्टर का, फ्रॉम टेल टू हेड। तो इसका मतलब ये ऑर्डर इसका क्या होगा, ऑर्डर इसका होगा अपोजिट, लेकिन मैग्नीट्यूड, सॉरी ऑर्डर तो होगा अपोजिट, लेकिन तीसरा लेंथ हमेशा रिजल्टेंट बताएगा। तो ये बोलता है बुक में, ऐसे लिखा हुआ है बुक में एकदम एज इट इज जैसे मैंने बोला है कि अगर दो वेक्टर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर एक साथ लग रहे हैं तो किसी ट्रायंगल के दो साइड्स को वो दो वेक्टर रिप्रेजेंट करता है in magnitude and direction, magnitude में भी और डायरेक्शन में भी, मतलब डायरेक्शन भी चेंज नहीं करना है, मैग्नीट्यूड भी नहीं चेंज करना है, जितना मैग्नीट्यूड ए और बी का है उतना ही, अ, ट्रायंगल का साइड्स होना चाहिए in same order. Then their then their resultant vector represents third sides of that triangle in opposite order in magnitude and also in direction. This is the triangular law. अब Parallelogram law क्या कहता है, यही चीज या तो हमारा Parallelogram law भी है। तो Parallelogram law में ये कहा जाता है कि हम इस, इस वेक्टर को ना मान के इस वेक्टर को मानेंगे कि वेक्टर ए इधर लगा, वेक्टर बी इधर लगा, रिजल्टेंट इनके बीच से जा रहा है। है तो वही चीज, चाहे ये इसको देख लो ऐसे करके, चाहे इसको पैरेलल शिफ्ट करके इसको भूल जाओ, सिर्फ इसको इसको देखो। देखना तो हमें ए और बी को ही है, तो अगर इस साइड से ए और बी देखें, चाहे इस ऐसे ऐसे ए और बी देखें, एक ही बात है। तो कहा क्या जाता है कि whenever two vector, vector A and vector B acting on a point, acting at a point at the same instant, then that two vectors represents adjacent sides of parallelogram, adjacent sides of parallelogram such that, such that its tail coincide with each other. इस तरीके से, इस तरीके से क्या करते हैं, एक दूसरे को Parallelogram law के एडजेसेंट साइड को, मतलब बगल बगल वाले साइड को रिप्रेजेंट करते हैं इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, ताकि दोनों का टेल एक दूसरे से कोइंसाइड करे। Then their resultant always represented by the diagonal, ये डायगोनल है ना, then their resultant always represented by the diagonal of that parallelogram passing through, passing through that same coincidence या फिर इंटरसेक्शन पॉइंट जहां से दोनों वेक्टर्स पास कर रहे हैं। तो सीधा सीधा क्या बोला गया, हम लोग हमेशा यही यूज करते हैं, उसको कम यूज करते हैं, उसके मतलब उसको समझते हैं, उससे यही ला, उसको उस नियम से इस नियम को लाते हैं, लेकिन यूज यही करते हैं। तो हमेशा अपन क्या बोलेंगे, हमेशा अपन ये बोलेंगे कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर दो वेक्टर एक्ट कर रहे हों, सीधा सीधा बात, दो वेक्टर एक्ट कर रहे हों, तो हमेशा इनका रिजल्टेंट वेक्टर हमेशा किधर से जाएगा, बीच से जाएगा। बात खत्म।
बात खत्म। जब कभी भी दो वेक्टर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर एक साथ लग रहे हों तो हमेशा उन दोनों वेक्टर के टेल से टेल मिलाओ और रिजल्टेंट वेक्टर हमेशा उनके बीच से जाएगा। बात खत्म। यहां भी मैग्नीट्यूड उतना ही आता है, यहां भी मैग्नीट्यूड उतना ही आता है। अरे मैग्नीट्यूड आना भी उतना ही चाहिए यार, चाहे इधर से निकालो चाहे इधर से निकालो, एक ही बात है ना, एक ही चीज है, बस वेक्टर को आगे पीछे शिफ्ट कर दिया, क्योंकि शिफ्ट करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मैग्नीट्यूड तो उतना ही आना ही है, वही करेंगे। तो ध्यान से अगर आप देखें तो ये रिजल्टेंट वेक्टर, ये एंगल थीटा अल्फा हो गया फ्रॉम फर्स्ट वेक्टर, पहले वाले वेक्टर से कितना एंगल हो गया, अल्फा हो गया। ठीक है, तो मैं एक बार और इनका फॉर्मूला लिख देता हूं यहां पर आपके सामने, आपके सामने एक बार फॉर्मूला मैं और लिख देता हूं कि अगर मैं ये बोलूं कि दो वेक्टर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर एक्ट कर रहे हैं तो उनका रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा, उनका रिजल्टेंट वेक्टर होगा R vector is equal to vector A plus vector B, और magnitude of resultant vector R बराबर क्या होगा, रूट में A square plus B square plus two A B cos theta, where theta is the angle between two vectors. और दो वेक्टर के बीच का एंगल कैसे निकाला जाता है, जब दोनों का टेल से टेल मिलता है। अब अगर आप ध्यान से देखें तो आप इसे और अच्छे से अगर लिखें और सही सही तरीके से लिखें तो आप ऐसे लिखेंगे कि magnitude of R is equal to magnitude of A का स्क्वायर मैग्नीट्यूड ऑफ बी का square plus magnitude of A magnitude of B cos theta. किताबों में ऐसा ही लिखा हुआ है, ऐसे आसान भाषा में, लेकिन अस-, असली तरीका यही है, सही तरीका ये है, क्योंकि है तो मैग्नीट्यूड वेक्टर के मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं हम। फिर अगर हम बात करें कि एंगल की, तो एंगल कितना हो जाएगा, एंगल आपका होगा tan alpha is equal to B sine theta upon A plus B cos theta. और अगर ढंग से लिखना चाहते हैं तो ऐसे लिख दें, tan alpha is equal to mod of B sine theta upon mod of A plus mod of B cos theta. That's it. ये दोनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, ये दोनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। लेकिन किस तरीके से, इस तरीके से कि रिजल्टेंट का फॉर्मूला तो आपको याद हो जाएगा, दो चार बार आप बोलेंगे मुंह से रूट में A square plus B square plus two A B cos theta. लेकिन यह एंगल, यहाँ पे एंगल, यहाँ पे लफड़ा हो जाता है, तो इसको ध्यान से पढ़िएगा। ऊपर बी है, ऊपर क्या है बी, बी मीन्स मैं क्या बोलूंगा, ऊपर सेकंड वेक्टर, दूसरा वेक्टर। देखो एंगल कहां से निकाल लो, पहले वाले वेक्टर से निकाल लो ना। This is your first vector, this is your first vector and you want to calculate angle और we can say direction from first vector. अगर फर्स्ट वेक्टर से, मेक श्योर, अगर फर्स्ट वेक्टर से तुम एंगल निकाल रहे होगे तो उस दिन ये तुम्हारा दूसरा वेक्टर हो जाएगा, सेकंड वेक्टर, है ना। तो क्या बोलोगे, बोलोगे ये दूसरा वाला वेक्टर साइन थीटा अपॉन में पहला वाला वेक्टर प्लस दूसरा वाला कॉस थीटा, दैट्स इट। क्या बोला मैंने? ये दूसरे वाले में साइन थीटा है, दूसरे वाले में कॉस थीटा रहेगा, पहले वाले में कॉस थीटा मत कर देना। फिर से सुनो, दूसरा वाला अगर पहले वाले वेक्टर से एंगल निकाल रहे हैं, अगर पहले वाले वेक्टर से एंगल निकाल रहे हो तो दूसरा वाला साइन थीटा अपॉन पहला वाला प्लस दूसरा वाला कॉस थीटा, ऐसे याद रखेंगे। क्योंकि किसी दिन ऐसे भी आपसे बोल दिया जाता, बो-, बोल दिया जा सकता है कि बताओ दूसरे वाले वेक्टर्स, मतलब यहां से एंगल बताओ ये बीटा कितना होगा, तब गड़बड़ हो जाएगा अगर फॉर्मूला याद रखोगे तो। तो जिस तरीके से मैंने बताया आसानी से आ जाएगा। कैसे? अगर पूछा आपसे टेन बीटा की वैल्यू निकालो तो टेन बीटा की वैल्यू उस दिन आप कैसे निकालेंगे? वही काम, दूसरा वाला साइन थीटा अपॉन पहला वाला दूसरा वाला कॉस थीटा। अगर मैं टेन बीटा यहां लिखूं तो टेन बीटा की वैल्यू क्या लिखूंगा? टेन बीटा बेटा ये आपका अगर एंगल आप यहां से निकाल रहे हैं तो उस दिन ये पहला वाला, जहां से एंगल निकालते हैं हमेशा वो पहला वाला वेक्टर हो जाता है, मेक श्योर। तो ये बी वेक्टर है, ये पहला वेक्टर हो गया क्योंकि एंगल हम यहां से निकालना चाह रहे हैं, तब ये उस दिन क्या हो जाएगा, सेकंड वेक्टर हो जाएगा। और अगर ये सेकंड वेक्टर हो गया तो हम क्या बोलेंगे, दूसरा वाला कॉस साइन थीटा, तो दूसरा वाला sine theta, where theta is the angle between two vectors, दो वेक्टर के बीच का एंगल नहीं बदला। मैं एक बार यहां से एंगल जानना चाहता था, एक बार यहां से एंगल जानना चाहता था, यहां से एंगल निकाल रहा था तो जहां से एंगल निकालेंगे वो पहला वेक्टर और ब-, बचा हुआ दूसरा वेक्टर। जब यहां से एंगल निकालेंगे तो ये पहला वेक्टर, बचा हुआ दूसरा वेक्टर। तो A sine theta upon B A cos theta, that's it, this is the tan beta. बस इसी तरीके से आप याद रखें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। अपन क्या करेंगे लेक्चर नंबर 4 में हम इसके न्यूमेरिकल्स लेंगे अच्छे अच्छे, ठीक है। उस वाले लेक्चर्स में काफ़ी न्यूमेरिकल्स ही लेंगे और थोड़ा बहुत बातें करेंगे और वेक्टर्स के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।